आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Alone classes पे। तो हम आज पढ़ने वाले हैं Future Indefinite Tense. क्या क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं? Future Indefinite Tense. तो अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो हम चलते हैं। तो देखिए क्या है हमारा Future Indefinite Tense. देखिए Future Indefinite Tense या इसको बोलते हैं Simple Future Tense. क्या बोलते हैं? Simple Future Tense इसको इसको बोलते हैं। तो देखिए इसको हम लोग कैसे Simple Future Tense को हम लोग कैसे ट्रांसलेट करते हैं। तो देखिए इसका पहचानने का नियम क्या है। देखिए इसका पहचानने का नियम क्या है, the rule of recognition. पहचानने का नियम क्या है? पहचानने का नियम। तो देखिए जिस हिंदी वाक्य क्रिया के अंत में गा, गे, गी इत्यादि लगा रहे, क्या है? जिस हिंदी वाक्य के क्रिया के अंत में गा, गे, गी इत्यादि लगा रहे तो ऐसे वाक्यों को Simple Future Tense का हम लोग वाक्य समझते हैं, ठीक है। या प्रेजेंट Future Indefinite Tense का हम लोग वाक्य इसको समझते हैं। जिस हिंदी वाक्य के क्रिया के अंत में गा, गे, गी इत्यादि लगा रहे तो ऐसे वाक्यों को Future Indefinite Tense का वाक्य समझना चाहिए। तो देखिए इसका बनाने का नियम क्या है, अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव क्या है? अफर्मेटिव सेंटेंस। तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus we one. क्या होगा? सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus V one plus other word. ये क्या है हमारा, इसका अफर्मेटिव सेंटेंस का क्या है, बनाने का रूल है, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट में एग्जांपल क्या होगा, मैं रोटी खाऊंगा। क्या है? मैं रोटी खाऊंगा। तो क्या होगा, देखिए अब शैल का यूज कहाँ करते हैं और will will का यूज कहाँ करते हैं। तो देखिए आई और वी के साथ हम शैल का यूज करते हैं, ठीक है। आई और वी के साथ हम शैल का यूज करते हैं और बाकी के साथ और जो अदर है हमारा उसके साथ विल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। आई और वी के साथ शैल का यूज करते हैं, आई और वी के साथ हम शैल का यूज करते हैं और he, she, it, you, they के साथ विल का यूज करते हैं। तो आई, आई के साथ क्या होगा, शैल, आई शैल क्या होगा, we one यानी ईट, खाना क्या होता है, ईट। I shall eat, मैं रोट, I shall eat bread, मैं रोटी खाऊंगा, ठीक है, I shall eat bread, मैं रोटी खाऊंगा। दूसरा देखिए, सीता जंगल जाएगी, सीता जंगल जाएगी तो क्या होगा, सीता, सीता के साथ विल, सीता विल और क्या होगा, भी वन यानी क्या जाना, यानी गो टू कहाँ, फॉरेस्ट। ऐसे हम लोग अफर्मेटिव सेंटेंस को हल करते हैं, ठीक है। शैल का यूज कहाँ होता है, आई या वी के साथ शैल का यूज यूज होता है, और विल का यूज कहाँ होता है, ही सी इट जितना नाम है और दे के साथ हम विल का यूज करते हैं, ठीक है। अब क्या है हमारा निगेटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे हम लोग हल करते हैं, ट्रांसलेट कर, ट्रांसलेट करते हैं। तो सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus not plus V one plus other word, ठीक है। सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus not plus V one plus other word. तो देखिए इसका क्या होगा एग्जाम्पल, राम घर नहीं जाएगा, क्या है, राम घर नहीं जाएगा, तो क्या होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट, तो, तो सब्जेक्ट हमारा हमारा क्या है, राम, राम के साथ क्या होगा, विल, राम विल नोट है तो क्या लगेगा, not, Ram will not go to house. अगर हम होम लिखेंगे तो क्या होगा, टू हमारा नहीं लगेगा, ठीक है। अगर हम होम लिखेंगे तो हमारा, हमारा टू नहीं लगेगा। अब देखिए, मैं तुम्हें नहीं पीटूंगा, मैं तुम्हें नहीं पीटूंगा, तो क्या होगा, आई, आई के साथ शैल, I shall note और फिर भी वन क्या है हमारा, बीट, बीटना क्या होता है, बीट you, मैं तुम्हें नहीं पीटूंगा, ठीक है। अब क्या हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो क्या होगा, सबसे पहले इसका बनाने का नियम क्या होगा, शैल या will plus subject plus not plus V one plus other word plus question sign is very necessary. Question sign हमारा बहुत जरूरी है, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, क्या मैं पटना जाऊंगा, क्या क्या है हमारा, क्या मैं पटना जाऊंगा। तो क्या होगा, सबसे पहले क्या है हमारा शैल या विल, तो आई आई है तो क्या होगा, शैल, शैल क्या होगा, शैल आई, फिर क्या है नोट, नोट देखिए नोट नहीं लगेगा, अगर नोट नोट लगेगा तो क्या हमारा निगेटिव प्लस इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो जाएगा, निगेटिव प्लस इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो शैल आई, नोट नहीं है तो हम नोट नहीं लगाएंगे, तो शैल आई क्या होगा, वी वन, यानी हमारा जाना क्या है, सब्जेक्ट हमारा क्या है, वर्ब क्या है हमारा, जाना, यानी go, go to, shall I go to Patna, क्या मैं पटना जाऊंगा। अब दूसरा नंबर क्या है हमारा, क्या तुम, क्या तुम मदद नहीं करोगे, क्या तुम मदद नहीं करोगे। तो क्या होगा, विल, क्या होगा, विल आई, क्या होगा, will, sorry will you, will you, will और सब्जेक्ट हमारा हमारा क्या है, तुम, यानी यू, और फिर क्या है, नोट, नोट, नोट रहेगा तो, तो नोट लगाएंगे और नहीं रहेगा तो नहीं लगाएंगे, ठीक है। विल यू नोट क्या है, वी वन, यानी वर्ब हमारा क्या है, मदद करना, यानी हेल्प, हेल्प क्या होगा, हेल्प हो गया। विल यू नॉट हेल्प, क्या तुम मदद नहीं करोगे, विल यू नॉट हेल्प, ठीक है। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। हम लोग पढ़ चुके हैं क्या, Future Indefinite Tense या simple future tense. Thank you, okay.